Hello to all my beautiful souls, स्वागत आप सभी का मेरे चैनल पर, आज मैं रीडिंग लेकर आई हूँ, यू वर्सिस देम, आपकी फीलिंग्स क्या है उनके लिए, उनकी फीलिंग्स क्या है आपके लिए, यह सब यहाँ पर हम जानने की कोशिस करेंगे, तो यह एक जनरल रीडिंग है फ्रेंड टाइमलेस रीडिंग है, और जेंडर फ्री रीडिंग है, ओपन माइंड होकर रीडिंग को देखिएगा, हो सकता है कि कुछ बातें आप से रेजनेट ना करें, तो जितना भी आप से रेजनेट करें उतना रखिएगा, और बाकी को छोड़ दीजिए, और फ्रेंड्स अपने लिए accurate रीडिंग चाहिए, तो आप मुझसे contact कर सकते हैं, और मेरा WhatsApp नमबर आपको मेरे चैनल के about section में मिल जाएगा, अगर आप लोग अपने लिए personal रीडिंग चाहते हैं, तो आप लोग मुझे contact कर सकते हैं, और सिर्फ आपको WhatsApp कांटेक्ट करना है, call नहीं करना है friends, तो हम शुरू करते हैं reading को और देखते हैं कि आपकी क्या feelings हैं उनके लिए और उनकी क्या feelings हैं आपके लिए, thank you, thank you divine power, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe, please guide करें हमारी viewers की क्या feelings हैं उनके person के लिए, thank you और यह reading male female सभी के लिए है सभी देख सकते हैं dear friends, life में कुछ problem हो तो आप लोग उनसे राहत पाने के लिए bracelets यूज कर सकते हैं bracelets का work भी शुरू कर दिया है मैंने और आपको जिस भी छेत्र में problem हो रही हो उससे related आप मुझे बताईएगा अपनी problems बताईएगा अपना नाम बताईएगा और उसके बाद मैं आपको advice करूँगी कि आपको कौन सा bracelet पहना चाहिए bottom of deck is queen of pentacles friends आप लोग अभी इतनी ज्यादा sad energy में क्यों है अभी आपकी जो feelings बनी हुई है वो यह है कि आप ठक चुके हो अपने person के पीछे भागते भागते उनको call message करके उनको बारवार approach करने की कोसिस करकर के आप लोग ठक चुके हो आपने surrender कर दिया है आपने हत्यार डाल दिया है आपको अब यह लगता है कि जो होगा वो देखा जाएगा मैंने अपनी तरफ से 100% दिया है अब मुझे इस रिष्टे में कोई पहल नहीं करनी है 10 of swords आप बहुत pain में हो बहुत परिसानी में हो आपके अंदर बहुत दुख है emotional level पर आप एक तरीके से तूट चुके हो आपको इतना pain है इतना दर्द है कि ऐसा लगता है कि life में recover नहीं कर पाएंगे आप अभी अपने emotional level पर बहुत बहुत अपने आपको दुखी महसूस कर रहे हैं आप इस वक्त एक phoenix की position में हैं कि वो बिल्कुल जब टूट जाती है खतम हो जाती है फिर उसके life में एकदम से change आता है वो राक से दुबारा से phoenix rise होती है तो आपकी life में भी वो टाइम चल रहा है और आपको उमेद थे ही कि ये person आपको approach करेंगे आपकी सारी wish fulfill करेंगे क्योंकि आपने इस person के अंदर वो चीज़ देखी ये person आपके लिए emotional level पर available रहते थे इन से आप emotionally बहुत ज़्यादा attach हो चुके हैं इनको आप अपना life partner अपना soulmate अपना twin flame अपना जिगरे जिगर सब समझते हैं आपको ये लगता है कि ये person आपके लिए सब कुछ है लेकिन इनकी बेरुखी इनका बात ना करना इनका आपको इग्नोर करना आपको बहुत pain दे रहा है 10 of swords आप इस रिष्टे से move करना चाहते हो आप ठक चुके हो और हो सकता है कि हमारे बहुत से viewers यहाँ पर move कर चुके हो move on कर लिया हो और नोंने life में 8 of swords आप बंदा हुआ फिल कर रहे हैं आप emotional level पर इस person से detach नहीं हो पा रहे हैं हाला कि आप अपनी तरफ से 100% कोसिस कर रहे हैं कि आप इस person को अपने mind, body और soul से निकाल सको यह person आपके mind में और आपकी soul में इस तरीके से बस चुके हैं कि आप अपने आपको बहुत high feel कर रही हो अभी आप यह सोचती हो कि किस तरीके से क्या बहाना लेकर मैं अपनी life में आगी move on करूँ ऐसा कौन सा काम करूँ जिससे कि मैं इस सब situation से बहार निकल सकूँ इस person को भुला सकूँ क्योंकि आप इनको बहुत miss कर रही हो the moon आप बहुत रोते हो परिसान होते हो बहुत miss करते हो अलाकि लोगों की gossip आपको कभी कभी परिसान करते होगी लेकिन आप उस gossip पर ध्यान न देकर आप अपने आपको कोशने लगते हो आप यह सुचते हो कि सभी emotional level पर खेलते हैं आपके साथ सभी आपकी भावनाओं के साथ खेलते हैं और आप अभी बहुत sad energy में हो अगला card है justice का और उसके साथ है temperance का दोनों ही balance के card है तो यहाँ पर आप justice चाहती हो divine से, God से, ईश्वर से और इस person से भी आप justice चाहती है उस person से भी, आपको यह लग रहा है कि जितना आपने इसको 100% अपना time, अपना प्यार, अपने emotions दिये हैं उतना ही इस person को आपके लिए करना चाहिए आप balance लाने की कोशिस कर रही हो, अपने mind, body, soul में अपनी life में, हर जगह आप balance बनाने की कोशिस कर रही हो page of cups, page of pentacles, आप अपने finance पर work करने लगी हो आप अपने आप पर focus करने लगी हो, आप queen of pentacles बनना चाहती हो आप यह सोचती हो कि love life में ना सही, मैं material life में अपने आपको stable कर सकूँ material life में अपना एक नाम बना सकूँ, एक ओहदा बना सकूँ यह सोचकर आप अपना पूरा focus अपने finances पर करने लगी हो अभी चूंकि आपके finances थोड़ा सा grow up करने की stage में होंगे अभी आपका सुरुआती दौर होगा finances का लेकिन आप इसमें अपने आपको खड़ा करना चाहती हो आप यह चाहती हो कि आप अब सिर्फ और सिर्फ अपने केरियर के उपर ध्यान दो page of cups पूरा focus है आपका अपने केरियर पर लेकिन फिर भी दिल है कि मानता नहीं कभी कबार दिल उनकी और चला ही जाता है उनकी याद आपको आ ही जाती है और आप इस page of cups की energy से भी बाहर निकलने की कोशिस कर रहे हैं तो friends यह है आपकी feelings भी right now अब हम देखते हैं कि आपके person क्या feel कर रहे हैं क्या energy है उनकी क्या feelings हैं उनकी आपके लिए Thank you God, thank you so much angels, thank you so much universe, please मुझे guide करें, thank you थोड़ा सा shift कर देती हूँ cards को जिससे की हमारे viewers को proper visible हो पहले यह वाला card खोला था हमने तो उसको पहले रखेंगे clarity मिल रही है आपके person को mind clear हो गया है इतनी होचपोच थी पहले mind से सारी निकल रही है Ace of Wands, passionate energy है आपके लिए बहुत passion फिल कर रहे हैं भावनाएं जागरत हो रही हैं उमड़ उमड़ रही हैं डरते भी बहुत हैं आपसे डर लग रहा है उनको आपको एप्रोच करने में क्योंकि थर्ड पार्टी ही वजए से आप दोनों के बीच में जो हुआ है उसके लिए उनको लगता है कि आप उनको माफ नहीं करोगी आपके परसंड आपके पास आने वाले हैं एक तो उनकी ब्यवहार में उनकी नेचर में बहुत ज़्यादा चेंज आया है पहले अगर ये जिद्धी थे पहले अगर ये अडियल थे पहले अगर ये ना समझ थे पहले अगर ये किसी बात को समझना नहीं चाहते थे सिर्फ अपनी अपनी लगाए रहते थे तो अब ये बहुत डाउन टू अर्थ हो चुके हैं इनकी सारी जो दिमाग की वो है मसीनरी वो बिल्कुल सही हो गई है अब ये बिल्कुल सही चल रहे हैं अपनी लाइफ में और इनको अकल आ चुकी है डिवाइन के ऐसे जटके लग क्लेटी मिल चुकी है इनको कौन अपना है कौन पराया है आपको कुईन ओफ बांट की तरह से देख रहे हैं अब ये जो क्विन ओफ वांड है ये इनकी और से मोँ फेर के बैठी है आप देखिए देखिए यह अपना cup of love लेकर आना चाहते हैं लेकिन आप इनकी तरफ से मूँ फेर के बैठी हो क्योंकि आपने बहुत सैन किया है फास्ट में आपने जो किया है इनके लिए कोई नहीं कर सकता आपका मुँ फेर के बैठना जायज है बिलकुल सही है आपको अपनी पावर में देखते है पॉजिशन में देख रहे हैं वो आपको आप बिलकुल अपने अपमें अपने गट्स में आ चुकी हो कि आप नहीं कौन हो तुम मैंने जानती तुम्हें Ace of Wands, Passionate Energy है, Fiery Energy है जो सूख चुकी थी डालें उन पर फिर से पत्तियां हो रही है मतलब जो उनके Emotions कभी Dry हो चुके थे, मर चुके थे अब फिर से पनप रहे हैं फिर से इस रिस्ते में एक नई शुरुवात करना चाह रहे हैं Moving Energy है, Move कर रहे हैं आपकी और Past में Third Party की वज़ा से ये बहुत Confused थे इनको कभी ये समझ में नहीं आया कि इनको चुनना किसे है एक तरफ हो सकता है, इनकी Family हो, Friends हो, इनका Business हो, Career हो, इनकी Study हो और एक तरफ आप, ये हमेशा ही Double Mind में रहे हैं रास्ता इनकी सामने था Just, लेकिन ये इधर जाओ, इधर जाओ, किदर जाओ, इनको खुद से ही अपने दिमाग में खुद ही दही मत रहे थे लेकिन अब, अब बिल्कुल Clear हो चुकी है चीज़े, जो दही मत रहे थे, उसका छाच बनके यहाँ आगया है आपके सामने Fool, Fool की Energy होती है ना, ये बहुत Pure Energy है, मेरे लिए ये बहुत Pure Energy है यहाँ पर ये Sun है, इस परसन के हाथ में रोज है, और इसके लकड़ी ये कंदे पर गठरी है, उसमें हो सकता है कि इसका जरूरत का सामान हो और ये इसके साथ इसका वफादार डॉग, अब ये परसन चल रहे हैं, अपनी मस्ती में हैं, खुसी में हैं, इनको ये पता है कि मुझे क्या करना है आगे मतलब एक चाहते हैं, अब जो होगा देखा जाए गा, मैं ये कोसिस तो कर लूँ, उसके बाद जो होगा देख लेंगे 9 of Wands हलाकि अपनी 3rd party situation से बहुत परेसान हो चुके हैं बहुत थके हुए हैं बहुत अपने आपको हतास फील कर रहे हैं लेकिन आपके लिए फिर भी ये दम लगा कर खड़े हुए हैं फिर भी ये अपने आपको इस्टेबल करके खड़े हैं लकडी के सहारे ही सही लेकिन आपकी उराने के लिए रेडी है आपकी उर देख रहे हैं आसावरी नजरों से और Ace of Wands के नीचे Wheel of Fortune and the Lovers किसमत का पहिया पलटेगा और बलकि बहुतों के लिए ये पलट रहा है किसमत के पहिये नहीं ये जो Wheel of Fortune है इसने अपना Move करना सुरू कर दिया है बेसक धीमे गती से ये Move कर रहा है लेकिन इसने अपना Moving Work जो है ना Move करना सुरू कर दिया है The Lovers आप दोनों एक दूसरे को Soul Level पर बहुत ज़्यादा चाहते हो हाला कि दुनिया की बहुत सारी कठनाईया हैं आपके आगे लेकिन Angels दोनों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं Angels दोनों को आसिरवाद दे रहे हैं कि जीवन में आगे बढ़ो और दूसरों को भी इस तरीके से प्रोट साहित करो कि लोग सच्ची लाइफ को जिए सच्चे प्यार के साथ सच्ची उमीद के साथ सच्चे जीवन साथी के साथ एक true life को जिए ऐसा नहीं हो कि घरवालों की मरजी से साधी किसी और के साथ कर ली लेकिन soul level पर खुस नहीं है parents की खुसी के लिए साधी कर लिए लेकिन अंदर से खुद खुद दुखी है तो ऐसी marriage से क्या फायदा होगा अगर आप अपनी soul के साथ compromise कर रहे हैं आप अपनी भावनाओं के साथ compromise कर रहे हैं कि कुछ दिनों का यह charm रहता है कि बेटे या बेटी की साधी करा दो उसके बाद एक normal routine चलने लगता है लेकिन आपकी life जो है ना वो पूरी खराब हो जाएगी आपने अगर सोचाया कि कुछ बेटर करना है future में तो आप हर जगे compromise ही करते रहेंगे आपके person जो है वो अब इस बात को समझ चुके हैं कि उनकी जो सची खुसी है वो आपके साथ है life में वो अगर एक बार उन्होंने compromise किया तो उनको बार बार compromise करना पड़ेगा और ये बात उनको समझ में आ चुकी है बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है और यहां पर most of color जो दिख रहा है न कार्ट का वो green color है और green color जो होता है न हमेशा abundance का होता है prosperity का होता है तो आपके relationship में एक नई prosperity आएगी एक नया abundance आएगा और आपके person leap of faith लेने वाले हैं आपके लिए ले रहे हैं और बहुत से viewers के यहां पर ले चुके होंगे उन्होंने आपको approach किया होगा और आपकी बात अपनी जो बाते हैं वो आप से उन्होंने बताई होंगी bottom of deck है king of swords तो अब यह अपने आपको बहुत cover करके बैठे हुए है यह ना third party के पास जाना चाहते है अब यह बस जितना फैल ना था रायता फैल चुका है अब यह कान पकड़ के बैठे हैं कि अब नहीं कहीं जाना अपने आपको guard करने के लिए sword ले लिए king of sword बन गए हैं अब इनके emotions के साथ कोई खेल नहीं सकता और ना ही कोई इन पर अपनी मनमानी चला सकता है तो friends यह थी reading I hope कि reading आपसे resonate की हो आपको पसंद आई हो reading पसंद आए तो वीडियो को like करिएगा और अगर आप पहली बार मेरे channel पर हैं तो please like, share, subscribe my channel thank you so much अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much for watching